नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल filmy vani शो के एपिसोड नंबर 30 में, जहां पर हम बात करेंगे latest south movie news और कुछ इंटरेस्टिंग अपडेट्स की। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो के साथ बने रहें। दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं Rajinikanth साहब की सेकेंड नेक्स्ट फिल्म Thalaivar 171 से। जैसा कि आपको मालूम होगा कि इस समय Rajinikanth साहब टीजे गनावेल के निर्देशन में बन रही वेट्टियान की शूटिंग में व्यस्त हैं। इसके बाद Rajinikanth साहब और लोकेश कनगराज का कोलैबोरेशन होने वाला है, जिसको लेकर फैंस के बीच काफ़ी एक्साइटमेंट देखने को मिल रही है। और ये देखना वाकई दिलचस्प होगा कि लोकेश कनगराज सुपरस्टार Rajinikanth साहब को किस तरह से प्रेजेंट करेंगे। Rajinikanth साहब जो कि लोकेश कनगराज की मनागारम और कैथी को देखकर काफ़ी इंप्रेस हुए थे, उन्होंने अपनी तरफ से लोकेश कनगराज के साथ काम करने की इच्छा जाहिर करी थी, जो फिलहाल अब पूरी होने वाली है। रिपोर्ट्स की माने तो Thalaivar 171 की कहानी एक रात की होगी। लोकेश कनगराज वैसे भी मनागारम और कैथी के जरिए एक रात की कहानी दिखाकर ऑडियंस को थ्रिल कर चुके हैं। इसी के चलते इस प्रोजेक्ट को लेकर एक्सपेक्टेशन काफ़ी हाई है और बताया जा रहा है कि Rajinikanth साहब इस फिल्म में एक गोल्ड स्मगलर के तौर पर नजर आएंगे। दोस्तों वेट्टियान की शूटिंग खत्म होने के बाद Rajinikanth साहब इस फिल्म में काम करेंगे। खैर नेक्स्ट हम बात करेंगे thalapathy 69 की। दोस्तों as we know 100 of speculation के बाद फाइनली हमने अपने लास्ट वीडियो में रिवील कर दिया था कि thalapathy 69 को एच विनोद डायरेक्ट करेंगे और अब ये खबर ऑलमोस्ट कंफर्म भी हो चुकी है। thalapathy 69 विजय की पॉलिटिक्स में जाने से पहले उनकी लास्ट फिल्म होगी। इसी के चलते रूमर्स काफ़ी लंबे समय से चल रहे थे कि फिल्म का सब्जेक्ट कुछ ऐसा होगा जो विजय की पॉलिटिकल एंट्री को सपोर्ट करेगा। ऐसे में सोशल मीडिया पर ये जो पोस्टर निकल कर आया है ये वाकई उन सभी इंडिकेशन को ऑलमोस्ट कंफर्म कर रहा है। दीवार पर लगा थलपति विजय का ये पोस्टर एक काइंड ऑफ पॉलिटिकल कंपेनिंग की तरफ इशारा कर रहा है। थलपति विजय की फिल्मों में वैसे भी कहीं ना कहीं आपको एक पॉलिटिकल कमेंट्री जरूर देखने को मिलती रही है। चूंकि डायरेक्टर एच विनोद, जिन्होंने थीरन और थुनवू जैसी फिल्में बनाई हैं और अपने स्टाइलिश एक्शन के लिए जाने जाते हैं, इसलिए हम ये मान के चल सकते हैं कि thalapathy 69 जो ये फिल्म होगी ये एक kind of political thriller film हो सकती है। अब ये देखना वाकई इंटरेस्टिंग होगा कि आखिर एक पॉलिटिकल जॉनर में डायरेक्टर साहब एक्शन और थ्रिलिंग एलिमेंट को कैसे ऐड करेंगे। खैर नेक्स्ट हम बात करेंगे अपकमिंग पैन इंडिया क्लैश की, जहां पर दो मेजर फिल्में एक ही दिन पर रिलीज होने वाली हैं। एक है अल्लू अर्जुन की पैन इंडिया फिल्म pushpa 2 और दूसरी है अजय देवगन की सिंघम 3। और ये दोनों फिल्में 15 अगस्त के वीकेंड में रिलीज हो रही हैं और डेफिनेटली एक दूसरे के बॉक्स ऑफिस को हैम्पर करेंगी। अगर आप पिछले साल का एग्जाम्पल देखें तो आपको बता दूं उसमें जो गदर 2 थी वो एक मास ओरिएंटेड फिल्म थी, वहीं पर OMG 2 की ऑडियंस डिफरेंट थी। इसके बावजूद गदर 2 ने OMG 2 के कंपेयर में 3x कमाई करी थी। मगर इस बार प्रॉब्लम यही है कि ये दोनों फिल्में मास ऑडियंस को टारगेट करेंगी और दोनों फिल्मों की अपनी लेगेसी है। pushpa 2 जो कि एक पैन इंडिया रिलीज है वो शायद हिंदी बेल्ट में उस तरह की रिकॉर्ड तोड़ कमाई ना कर पाए जो इससे पहले बाहुबली 2, KGF chapter 2 और ट्रिपल आर जैसी फिल्मों ने अकेले रिलीज होकर करी। वहीं सिंघम थ्री की बात करें तो अजय देवगन एज अ बाजीराव सिंघम की अपनी एक कल्ट फॉलोइंग है। अजय देवगन को इस रोल में खूब पसंद किया जाता है, इसलिए इस फिल्म को भी हल्के में नहीं ले सकते। अजय देवगन का पिछला ट्रैक रिकॉर्ड भी यही है कि अगर उनकी फिल्म बॉक्स ऑफिस पर टिक गई तो चार से पाँच हफ्ते डोमिनेट करती है। रिपोर्ट्स की माने तो इस फिल्म में अजय देवगन के साथ साथ अक्षय कुमार, रणवीर सिंह, टाइगर श्रॉफ, दीपिका पादुकोण, अर्जुन कपूर और जैकी श्रॉफ जैसी लंबी चौड़ी स्टार कास्ट देखने को मिलेगी और इतनी लंबी स्टार कास्ट डेफिनेटली ऑडियंस को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगी। अब ये क्लैश किस पर भारी पड़ेगा ये तो वक्त ही बताएगा, मगर हाँ आठ अप्रैल को पुष्पा टू का टीजर रिलीज होने वाला है। अभी अभी एक पोस्टर के माध्यम से इसकी जानकारी दी गई जहां पर पुष्पा यानी कि अल्लू अर्जुन अपने पैरों में घुंघरू बांधे काफी डेडली अवतार में नजर आ रहे हैं। फिलहाल टीजर देखने के बाद ही हम ये बता पाएंगे कि डायरेक्टर सुकुमार ने इस फिल्म को कितने बड़े स्केल पर बनाया है। वैसे अजय देवगन एंड टीम को ये बात बिल्कुल भी नहीं भूलनी चाहिए कि पुष्पा हिंदी बेल्ट में एक ऐसी फिल्म साबित हुई थी जिसने पोस्ट कोविड पीरियड में सौ करोड़ प्लस की नेट कमाई करके दिखाई थी। खैर बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों आपको बता दूं पुष्पा टू के बाद अल्लू अर्जुन की जो अगली फिल्म होगी वो होगी ट्रिपल ए, यानी कि एटली कुमार इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे, अनिरुद्ध रविचंद्रन इस फिल्म का म्यूजिक देंगे, साथ ही साथ अल्लू अर्जुन इस फिल्म के हीरो होंगे। दोस्तों जवान की सक्सेस के बाद एटली कुमार के सितारे बुलंदियों पर हैं और वे अपनी अगली फिल्म अल्लू अर्जुन के साथ बना रहे हैं। डायरेक्टर एटली कुमार ने साफ कह दिया है कि वे अल्लू अर्जुन को लेकर मास सिनेमा में एक काइंड ऑफ एक्सपेरिमेंट करने जा रहे हैं। इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये फिल्म कितनी एक्साइटिंग होगी। अल्लू अर्जुन और एटली कुमार को साथ में देखना वाकई इंटरेस्टिंग होगा। वैसे बताया जा रहा था कि इस फिल्म में अल्लू अर्जुन के अपोजिट डायरेक्टर एटली कुमार त्रिशा कृष्णन को कास्ट करने की प्लानिंग कर रहे थे, लेकिन लेटेस्ट रिपोर्ट निकल कर आई है कि इस फिल्म में अल्लू अर्जुन के अपोजिट समंथा को कास्ट किया गया है। नेक्स्ट हम बात करेंगे साउथ की खूबसूरत एक्ट्रेस Anupama Paramesvaran की। दोस्तों एक समय था जब इनकी गिनती कीर्ति सुरेश, साई पल्लवी, रश्मिका मंदाना और दिशा पाटनी जैसी एक्ट्रेस के बीच होती थी, लेकिन ओवर the period ये देखने को मिला कि इन्हें साउथ के बड़े एक्टर्स के अपोजिट कभी भी कास्ट नहीं किया गया। एक समय तक इनकी सिंप्लिसिटी और सादगी की तारीफ होती थी, लेकिन जब धीरे धीरे इन्हें फिल्मों के ऑफर मिलने कम हुए तो इन्होंने डिसीजन लिया कि ये टिल्लू स्क्वायर में काम करेंगी और ये एक काइंड ऑफ इनका एक बोल्ड अवतार था। जब लोगों ने इन्हें लिली के इतने बोल्ड अवतार में देखा तो सभी ने इनकी ट्रोलिंग शुरू कर दी। अनुपमा परमेश्वर की इतनी ट्रोलिंग हुई कि उन्होंने टिल्लू स्क्वायर के ट्रेलर लॉन्च इवेंट को ज्वाइन ही नहीं किया। हालांकि टिल्लू स्क्वायर बॉक्स ऑफिस पर एक सक्सेसफुल वेंचर साबित हुई है और अनुपमा परमेश्वर की परफॉर्मेंस की भी तारीफ हुई है, लेकिन आप बताइए कि अनुपमा परमेश्वर को आप इस तरह के रोल में देखना चाहते थे या नहीं।
नेक्स्ट हम बात करेंगे मलयालम इंडस्ट्री की। दोस्तों मलयालम इंडस्ट्री ट्रूली इंडिया की ग्रेटेस्ट इंडस्ट्री है जो रीमेक पर नहीं बल्कि कुछ नोवेल्टी फैक्टर पर काम करती है। पहले इस इंडस्ट्री का बॉक्स ऑफिस बहुत ही सूक्ष्म था, लेकिन अब धीरे धीरे 100 करोड़, 150 करोड़ और 200 करोड़ तक इस इंडस्ट्री के लिए नॉर्मल सी बात हो रही है। इसी साल मंजुलम बॉयज और प्रेमलू जैसी फिल्मों को खूब पसंद किया गया और पैन इंडिया पर इन फिल्मों को क्रिटिकली अक्लेम मिला है। ममूटी स्टारर ब्रह्मयुगम को भी काफी ज़्यादा पसंद किया गया और अब इन्हीं फिल्मों की रेस में पृथ्वीराज सुकुमारन की आदुजीवितम भी शामिल हो चुकी है। दोस्तों बेसिकली ये एक सर्वाइवल ड्रामा फिल्म है जिसे ह्यूज क्रिटिकल अक्लेम मिल रहा है। साथ ही साथ ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अच्छे खासे फिगर भी डिलीवर कर रही है। आपको बता दूं इस फिल्म ने मोहनलाल सर की लूसीफर के रिकॉर्ड को तोड़ते हुए ये फिल्म मलयालम इंडस्ट्री की फास्टेस्ट फिल्म बनी है जिसने 50 करोड़ की कमाई करी है। नेक्स्ट हम बात करेंगे Nani33 की। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था कि दसरा की टीम दोबारा से कोलैब करने वाली है और स्टार्टिंग में स्पेकुलेशन लगाई ये जा रही थी कि ये फिल्म दसरा की सीक्वल होगी, लेकिन अभी लेटेस्ट रिपोर्ट निकल कर आ चुकी है कि फिलहाल ये फिल्म दसरा की सीक्वल तो नहीं होगी, लेकिन उस सीक्वल से बिल्कुल भी कम नहीं होगी। ये नानी और डायरेक्टर श्रीकांत ओडेला का सेकंड कोलैबोरेशन होगा और इस फिल्म में नानी एक्स्ट्रा वायलेंस अवतार में आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट हम बात करेंगे ए ए सिक्सटी थ्री यानी कि अजीत कुमार की सिक्सटी थर्ड फिल्म की। दोस्तों जैसा कि आपको मालूम होगा इस फिल्म का ऑफिशियल टाइटल गुड बैड और अगली निकल कर आया है और इस फिल्म को अधिक रविचंद्रन डायरेक्ट करेंगे। रिपोर्ट्स कुछ इस तरह से निकल कर आ रही थी कि फर्स्ट मई यानी कि अजीत कुमार के बर्थडे के दिन आपको ए ए सिक्सटी टू यानी कि विदा मुयार्ची से रिलेटेड कुछ अपडेट देखने को मिलेगी। हालांकि आपको विदा मुयार्ची तो नहीं, लेकिन हाँ इतना जरूर है कि इस तारीख को आपको अजीत कुमार की सिक्सटी थर्ड फिल्म यानी कि गुड बैड और अगली का प्रोमो देखने को मिलेगा। आपको बता दूं ये मैत्री मूवी मेकर्स की फिल्म है जो। नेक्स्ट हम बात करेंगे विजय देवराकोंडा की। दोस्तों लाइन से कई सारी फ्लॉप फिल्में देने के बाद विजय देवराकोंडा का मार्केट बहुत तेजी से नीचे गिरा है और इन्हें एक अच्छे कमबैक की सख्त से सख्त ज़रूरत है। इसी के चलते इन्होंने डायरेक्टर परशुराम के साथ काम करने का डिसीजन लिया था और अब ये फिल्म फाइनली रिलीज होने वाली है। दोस्तों इस फिल्म का नाम है द फैमिली स्टार और इस फिल्म में विजय देवराकोंडा के अपोजिट मृणाल ठाकुर को कास्ट किया गया है। लेट्स होप कि गीता गोविंदम फेम ये एक्टर डायरेक्टर की जोड़ी दोबारा से काम करे और इस फिल्म के जरिए विजय देवराकोंडा को अच्छा खासा कमबैक मिले। खैर ये रहा हमारा हैशटैग एफ बी थर्टी। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ नेक्स्ट अब आप किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं इसकी जानकारी भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।